भगवान भोलेनाथ की असीम कृपा से श्रावण मास के चतुर्थ सोमवार यानी कि 12 अगस्त 2024 को प्रातः 5 बजे से दोपहर 2 बजे तक भगवान भोलेनाथ का शिव महाअभिषेक कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। इस पवित्र आयोजन के लिए आज परम पूज्य आचार्य अवधेश दास जी महाराज की गरिमामयी उपस्थिति में गंगा जल लाने के लिए गंगा जल रथ रवाना किया गया। इस ऐतिहासिक यात्रा के दौरान हरिद्वार से 21,000 लीटर पवित्र गंगाजल एक टैंकर में लाया जाएगा, जिसे जयपुर लाकर भगवान शिव का महाअभिषेक किया जाएगा। इस आयोजन में देश के सभी प्रमुख तीर्थ स्थलों को जैसे कैलाश मानसरोवर, सरयू नदी, गंगा नदी, यमुना नदी, नर्मदा नदी, गंगा सागर, बद्रीनाथ, पुष्कर और रामेश्वरम से भी पवित्र जल की व्यवस्था की गई है। इस शुभ अवसर पर आयोजक गब्बार कटारा, पंकज ओझा और आयोजन समिति के प्रमुख सदस्य और अन्य गणमान्य लोग भी उपस्थित रहे। महादेव का अभिषेक भूत भावन भगवान भोलेनाथ को प्रिय और पवित्र औषधियों जैसे विजया, प्रियंगु, नागकेशर, इत्र, दूध, शहद आदि से दिव्य वेद मंत्रों के साथ किया जाएगा। साथ ही मंदिर में बेलपत्र और शमी पत्र का भी निःशुल्क व्यवस्था की जा रही है। यह आयोजन पूरी तरह से निःशुल्क है और सभी श्रद्धालु इसका हिस्सा बन सकते हैं। यह आयोजन जयपुर के इतिहास में एक अनूठे आयोजन के रूप में देखा जा रहा है, क्योंकि इस प्रकार का आयोजन पहले कभी नहीं हुआ है। गंगाजल महाअभिषेक समिति की ओर से सभी जयपुर वासियों से आग्रह है कि वे इस पवित्र यात्रा और महाअभिषेक में सम्मिलित होकर भगवान शिव की कृपा प्राप्त करें। यह आयोजन न केवल धार्मिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, बल्कि यह सामूहिक आस्था का एक महान प्रतीक भी माना जा रहा है। जयपुर वासियों के लिए यह एक विशेष अवसर है जो उनकी आस्था और भक्ति को और भी मजबूत करेगा।